तो हमारा एपरेल 27 का जो बैश था वो 5 में से हो चुका है डेट हमने शफल की है जो के अभी इड है और इस्टुडेंट चाहेंगे कि वो अपने फैमिली के साथ रहें क्योंकि बच्चे साल में एक बार इड आती है तो वो चाहते हैं कि अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करें तो इसके फोंचते हुए हमने एक डेट को एक्टेंड किया है और 27 एपरेल से जो हमारा बैश था अभी वो 5 में से हो चुका है अगर आप चाहे उसमें शीटें हैं अगर आप चाहे तो बूक कर सकते हैं degenerate मैं कि सट का training देते हैं क्या आपको अलग से यहां पर सीखने को मिलेगा फोन फीक्स हैदराबर्ड जी हां फोन फीक्स हैदराबर्ड इंडिया का एक ऐसा बैस्ट ट्रीनीग सेंटर है जहां पर बच्छे को हम सिर्फ एक technician ही नहीं एक professional technician जहां पर बनाते हैं। तो इंडिया के सारे शहरों से बच्चे यहां पे आते हैं कश्मीर से लिए के कनिया कुमारी ते बच्चे यहां पे आपको देखने को भी मिलेंगे हर स्टेट का बच्चा यहां पे आपको देखने को मिलता है हमारे बच्चे हज़ाल की तादाव में बच्चे जाकर के अपने शहर में एक अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं अगर आप चाहे तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं जॉइन करिए आज ही फोन फिट हैदरवाद अपने बिजनेस को अपडेट करिए अपने आपको अपडेट करिए अपनी नौलिज को बढ़ाईए ताकि आपके पास जो सेट रिटन जा रहे हैं वो रिटन ना जाएं आप वो भी रिपेर करके कस्टमर से उसका पैसा ले सकते हैं उसे repair कर सकते हैं अगर आपको proper handset को check करने नहीं आ रहा है अगर आपको ये बनाने नहीं आ रहा है कि mobile को हम बनाए कहां से आपका अगर handset dead है, light problem है, charling problem है, graphic का problem है network को आपको बनाने नहीं आ रहा है, network के related fault वापस जा रहा है आपको समझ नहीं आ रहा है कहां से checking करें कैसे checking करें कहां से start करें तो आप आज ही join कर सकते हैं phone fix हैदरवाद आपको एक अच्छे level पर हम काम सिखाएंगे एक professional level पर काम सिखाएंगे ताकि आने वाले समय में कोई नया handset भी आपके पास आ जाए तो आप उसे repair कर सकते हैं आपको circuit diagram की knowledge देंगे आपको hand skill का काम सिखाएंगे black pressure IC बहुत इसली आप उठा लेंगे dual liquor CPU बहुत इसली आप बना लेंगे इस level का यहाँ पर आपको काम सिखाए जाते हैं साथी साथ friends जब tools हम देते हैं आपको SMD देते हैं जो DC machine देते हैं microscope देते हैं सारे के सारे आपको branded tools होते हैं even एक छोटा सा आपको PCB holder भी friends जो हम देते हैं आपको यह branded PCB holder देते हैं ordinary PCB holder बिल्कुल भी हम नहीं देते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं heavy heavy PCB holders हम आपको इस तरह के देंगे बहुत costly होते हैं बहुत heavy होते हैं प्रेंट्स हमें पता है tools अच्छे होंगे तभी आपका result भी अच्छा होगा tools के साथा friends जो iron हम देते हैं आपको normal iron नहीं देते हैं आप देख सकते हैं हमारे पास जो iron हम बच्छों को देते हैं यह T12 का iron देते हैं जिसमें आपका result बहुत ही अच्छा आता है जिससे आपको काम करते हैं और जो handles वगारा हम आपको देंगे यह भी सारे branded handles होंगे और multimeter, twizzer जितनी भी चीज़न देंगे या PPD paste देंगे आपको सारी के सारी friends हम यहां पे आपको एकदम branded tools देते हैं 10 रुबे का भी Mtech का paste आता है हम वो बिल्कुल भी नहीं देते हैं PPD paste आता है KT वगारा का ordinary tools आते हैं विल्कुल भी हम वो नहीं देते हैं आपको stencils जो देंगे आपको standard branded देंगे आपको ऐसा नहीं कि ordinary stencils देंगे देंगे रिखिए यह sunshine का multimeter है एक अच्छा quality का multimeter है अगर ordinary tools आपको देंगे friends तो आप बिल्कुल भी काम नहीं कर सकते हैं अच्छा result के लिए अच्छे tools होना बहुत जरूरी है तो यहां पर friends हमारे यहां पर इस तरह की आपको training देंगे कि ताकि आप जाकर के एक अच्छे से काम कर सकते हैं circuit diagram का read करने आना बहुत जरूरी है ICों को पैच्छानना जरूरी है sections को पैच्छानना जरूरी है जो component PCB में लगे होते हैं उनको check करने आना बहुत जरूरी है आपको क्योंकि एक register भी miss हो जाए तो आपका set dead हो जाएगा एक capacitor अगर निकाल दें आपका set dead हो जाएगा कोई भी एक section से आप component निकालते हैं तो कौन सा component वहाँ पे missing है कौन सा लगाना है क्या value का लगाना है यह आपको जाना बहुत जरूरी है hardware के साथ substance software और EMC की भी knowledge होना बहुत जरूरी है क्योंकि flashing में भी बहुत सारे set dead हो जाते हैं उसे कैसे repair करना है programming में कैसे repair करना है EMC change कैसे करना है EMC programming कैसे करना है EMC reprogramming कैसे करना है EMC auto programming कैसे करना है dead board repair कैसे करना है CPU configuration कैसे करना है board partition कैसे करना है dump backup कैसे लेना है IMEI security network file कैसे backup लेना है basement कैसे repair करना है यह सब कुछ आपको class में बताया जाता है 2-3 EMC कैसे हम find out कर सकते हैं Comfortable EMC आप ये जान सकते हैं Friends कोई भी motherboard आप ले लीजिए आप easily find out कर सकते हैं कि कौन सा section कहां पर है EMC है तो BGA कौन सा है EMC का 221 है 254 है 153 है और EMC है EMC है कि UFS है ये आप जान सकते हैं CPU है Qualcomm Ambediatek है कौन सा CPU है Power है Light ICA, Charger ICA, Graphic ICA ये सब कुछ आप easily easy way में find out कर सकते हैं Friends इसके ही आपको ज़रत पड़ेंगी कि अच्छे teacher की एक अच्छे institute की जो के phone fix हैदराबाद आपको एक अच्छा level का technician बनाएगा एक knowledgeable person आप बनोगे एक professional technician बनोगे phone को समझ के आप बना सकते हैं जल्दी से call उठाइए, book कर लिजिए 5th में से next batch है जियां Friends 5th में से हमारा next batch है जल्दी से seat book करिए reserve करिए अपनी seat और book करिए और हेदराबाद आईए हमारे साथ 20 दिन गुजारिए रहने का coin charge ने रहने का बिल्कुल free होता है only food आपकी दरफ से होता है रहने का हम room आपको देंगे जहां पर आपको कोई extra charges नहीं होगा जल्दी से call उठाइए अपनी seat book कर लिजिए और हमारे साथ जुड़के अपने आपको update करिए अपने business को आगे लिकर जाएए अपनी जो income है income को दुगना तिगना income कर सकते हैं अगर आप समझ के काम करेंगे अगर आप जो set आ रहे हैं customer जो set लाके दे रहा है वापस नहीं देंगे तो आपकी income 100% बननी है बननी है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करें, share करें और हमारे YouTube चैनल को follow करिए subscribe करिए Facebook पे follow करिए हमें जो बच्चे काम करते हैं उनके सारे हम यहाँ पे उनके post डालते हैं आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि बच्चे किस तरह से काम सीख कर जाने के बाद काम कर रहे हैं after course result उनका आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा मिलते हैं किसे next वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस, thank you very much